आश्या गरता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे मेरा नाम सिध्धान तकनी होतरी स्टेडी ग्लोस पर बहुत बहुत सवागत है अगला चाप्टर देखेंगे दोस्तों अब यह पार्ट टू शुरू हो गया है यानि कि अब हम पार्लियामेंट को देखेंगे ठीक है तो चाक्टा 12 डिफरेंस बिट्वीन पार्लियामेंटरी एंड प्रेसिदेंशल फॉर्म आफ गवर्बेंट तो बहुत ही जाधा इंपोर्टेंट लेचर चलिए आगया बढ़ते हैं सिद्धान तकनी होतरी के नाम से मेरी फेस्बूक प्रफाइल है पीडियेफ ले सकते हैं इंटर में आपको पता ही है लोकसभा है राजसभा है बाइक्यामेरल गवर्मेंट है ठीक है क्यूंकि हम पे पार्लियामेंटरी रिप्रेसेंटेटिव फॉर्म अफ गवर्मेंट है इस स्टेट की बात करें तो 163 और 164 यह आप आर्टिकल ज़रूर याद रखिएगा ठीक अब जो डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गर्मेंट है देखिए मोटे मोटे तौर पे दुनिया में तीनी फॉर्म चलते है तो डेमोक्रिस्टी और एक कम्यूनिजम कम्यूनिजम से थोड़ा आगे जाएंगे तो आप डिक्टेटर्शिप या फिट एफृट एफॉर्टेजि ट्राइम मिनिस्टर को ठीक है दूसरा है प्रेसिडेंट्चल जहां पर ताकत होगी प्रेसिडेंट मेस सबसे बहते है प्रेसिडेंशिल ए धिक्त लिह दो तरीके की Democratic सरकार होती है, ठीक है, जमूरियत की सरकारे, Democratic Governments, Parliament और Presidential समझ गए, अब यहाँ पे जो democracy होती है, उसमें Checks and Balances होते हैं, ठीक है, आपको पता ही है, Legislative, Executive और Judiciary, ठीक है, यह हमारी Parliament की और्गन्स हैं, ठीक है, हमारी democracy की और्गन्स हैं, Pillars हैं, ठीक है, तो Checks and Balances लगे रहते है High Democratic Form of Government में, चाहे वो Parliament हो, चाहे वो President हो, ठीक है, difference क्या आता है, Parliament system की बात करें, तो इसमें Executive जो है, वो Responsible होते हैं, Legislature को, समझ रहे हैं, यानि की जो Executive है, ठीक है, जो हमारे नेता हैं, जो काम करते हैं, जो कानून बनाते हैं, वो लोगसभा और राजसभा को Responsible होंगे, वो Parliament को Responsible होंगे, वो Legislature को Responsible होंगे, ठीक है, बहस कर सकते हैं, सवाल पूछाई जा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, Presidential Form में ऐसा नहीं होता है, Presidential Form में जो Executive होते हैं, वो Legislature को Responsible नहीं होते हैं, अभी हम देखेंगे इसके Examples, अब Parliamentary Government को किस-किस और नाम से जाना जाता है, एक तो Respons कि जो Government है, वो आपको Britain में मिलेगी, इंडिया में मिलेगी, जापान में मिलेगी, और Canada में मिलेगी, ठीक है, अमेरिका से उपर है, Canada, ठीक है, Presidential Form of Government कहां पर मिलेगी आपको, अमेरिका में मिलेगी, ब्राजील में मिलेगी, रश्या में मिलेगी, रश्या में तो एक तरीके स हैं कि क्या-क्या features होते हैं parliamentary government के ठीक है सबसे पहले आपको पता है कि parliament में जो है वो nominal और real executives में थोड़ा differentiate करती है parliamentary form of government में जो real power होती है वो किसके पास होती है prime minister के पास समझ रहे है head of state कौन होगा head of state president होगा president जो है वो nominal executive होता है ठीक है titular executive होता है लेकिन prime minister is the de facto executive real executive कहने का मतलब है कि president जो है वो state का head होता है लेकिन ताकत किसके पास होती है प्रधान मंत्री के पास फर्स के तौर पे ठीक है president जो है ठीक है वो उसका जो president होगा ठीक है समझ लिजे कि वो भारत का सबसे जो highest post है वो president की वो पूरे भारत को देखेगा लेकिन उसने भारत को देखने के लिए किसको लगाया है प्रधान मंत्री को समझ रहे है तो president directly भारत को नहीं देखेगा indirectly भारत को देखेगा ठीक है प्रधान मंत्री जिसको जिसकी party को लोगों ने चुनके भेजा है वो काम करेंगे और वो प्रेसिडेंट को पल-पल की खबर देते रहेंगे प्रेसिडेंट के पास सबसे दादा ताकत है लेकिन वो डारेक्ट नहीं है यह चीज़ आप समझे तो प्रधान मंत्री is the real executive समझ रहे हैं और आर्टिकल 74 इसमें council of ministers की बात करता है कि हर प्राइम मिनिस्टर के पास एक council of ministers होंगे जो की aid करेंगे council of ministers और समझेए यहाँ पर अगर यह center का मैं example दे रहा हूँ state में भी आप यही example लेके चलिए state की अगर बात करें राजियों की बात करें तो वहाँ पर head कौन होता है government, governor, sorry government बोल दिया governor वहाँ पर राज जिपाल जो होता है वो head होता है और जो real executive वहाँ पर होता है वो chief minister होता है और chief minister की भी अपनी council of ministers होती है तो council of ministers यह प्रधान मंत्री को aid करते हैं और prime minister president को फिर report करता है समझ रहे हैं लेकिन यह prime minister यह जो council of ministers है यह किसके responsible है यह सब executives में आते हैं तो यह हमारी parliament को responsible है समझ रहे है they all are responsible to legislature जैसा कि हमने अभी देखा था ठीक है दूसरा important feature क्या है majority party rule ठीक है 70 seat जिसको मिलेगी वही party जो है भारत पे रूल करेगी majority मतलब क्या है कि 50 plus 1 50% plus 1 ठीक है हालाकि हम लोग क्या first past the post system है ठीक है अभी फिलाल उसकी हम बात नहीं करते है first past the post system चली मैं आपको समझाई देता हूँ इसमें actually क्या है कि vote का division हो जाता है ठीक है तीसरे को 25% वोट मिले तीसरे को 22% ऐसे वोट मिले तो जीतेगा कौन जिसको 36% वोट मिले है अब भया 36% और 35% वाले में कितना difference है एक परसेंट का हो सकता है दो तीन वोटों का difference हो लेकिन तब भी यहाँ पे जो जीता है वो वही जीता है जिसको सबसे ज़दा वोट मिले है तो यह थोड़ा सा गडबड है ठीक है बट इसमें फिलाल अभी नहीं जाते हैं इसके demerits की बात नहीं करते हैं तो हम यहाँ पे देख रहे हैं कि भारत में majority जिस party को majority मिलेगी वही रूल करेगा ठीक है प्रधान मंतरी को अपउंट किया जाएगा आपको पता है यह direct election होते हैं हमारे प्रधान मंतरी फिर party से appointment किया जाता है और उसके बाद president जो है वो प्रधान resurrect को बनाता है जो position होती है the leader of the parties party is appointed as the Prime Minister by the President, ठीक है, मतलब पहले तो जो पार्टी की मीटिंग्स होती है, उसमें रधान मंतरी कौन होगा, कौन चेरा होगा, ये पार्टी डिसाइड करती है, और appointment जो होता है, वो President करता है, प्राइम मिनिस्टर का है, ठीक है, और उसके बाद जो other ministries है, वो भी President की appoint करता है, President head होत ठीक है, 74-75 बहुत ही जादा important है, ठीक है, अब यहाँ पे political homogeneity भी है, ठीक है, एक ही same political party से belong करते हैं, तो homogeneity का मतलब क्या, same, homogeneity मतलब बिल्कुल same, ठीक है, एक ही चीज़ चलेगी, hetero मतलब अलग-अलग, homo मतलब एक, तो homogeneity मतलब क्या, जैसे एक ideology है, वही ideology एक party में चलेगी, अगर कोई अलग ideology में गया, तो क्या होता है, कि कई बार parties को बर्खास कर देती है, लेकिन बहुत ऐसा कम देखने को मिला है, political party, भारत में political parties बहुत ही जादा unite है, ठीक है, तो homogeneity भी देखने को मिलती है, इससे होता क्या है, कि कोई बिल पास होता है, तो cross voting नहीं ह अबल membership का मतलब है, कि legislature भी इनके पास होगा, और executive भी, ये executive भी होते है, और house के भी member होते है, ठीक है, minister बनने के लिए आपको house का member होना जरूरी है, आपको खाली 6 महिने तक का ही time दिया जाता है, जैसे माल लीजेगर आप member of parliament नहीं है, और आपको minister बना दिया गया, तो 6 महि महिने में आपको सदस्यता लेनी पड़ेगी, यैसे S. जैशंकर के साथ हुआ, वह या वो bureaucrat थे न, ठीक है, वो foreign secretary थे, ठीक है, अब उनको minister बना दिया, foreign minister, तो उनको 6 महिने तक, तो सदस्यता मिल गई है, उनको सदस्यता लेनी पड़ी, ठीक है, 6 महिने का ही खाली time होता ह समझ गए, उसके बाद जो prime minister है, वो leader होता है, ये भी आपको पता है, council of ministers का leader कौन होता है, prime minister और leader of the party होता है, लोग सभा को dissolve किया जा सकता है, ठीक है, president है dissolve करता है, लेकिन हमको भी पता है, जो अविश्वास प्रस्ताव आता है, वो parties लेके आती है, ठीक है, तो प्रधान म होता है, कोई important bill है, कोई policy है, यहां पर oath ली जाती है, बकायदा members द्वारा, कि हम लोग इस बात को बाहर नहीं फैलाएंगे, किसी को बताएंगे नहीं, कोई decision आ रहा है, जैसे article 370, ठीक है, article 370 के बारे में बहुत लोगों को नहीं बता था, उसको abrogate किया, तो किसी को नही होती है, यह oath ली जाती है, बकायदा यह कसम लेते हैं, कि हम secrecy जो है, वो maintain करेंगे, बाहर जाके नहीं बताएंगे, तो यह features है, ठीक है, presidential form of government के features क्या क्या है, यह भी देख लेते हैं, अमेरिका का जो president है, वो state का भी head होता है, और government का भी head होता है, अब भारत में क्या था, state का head कौन है, president, government का head कौन है, prime minister, अमेरिका में ऐसा नहीं होता, अमेरिका में राश्ट्रपती, head of the state as well as head of the government, ठीक है, head of the state की बात करें, तो उसकी ceremonial position होती है, और head of the government की बात करें, तो executive organ, अमेरिका में जो executive होती है, उनकी बहुत ही जादा important post होती है, अमेरिका में जरूर Secretary बना सकता है, भारत में Ministers होते हैं, वहाँ पे Secretary होते हैं, ठीक है ना, तो अगर वो चाहे, अमेरिका में चाहे, आप अमेरिका का राश्टपती चाहे, तो आप House के Member हो, अमेरिका में भी दो House है, ठीक है, Upper House को बोलते है House of Representative, Lower House को बोलते है Senate, Lower House में 100 seat है, ठीक है, तो जरूरी नहीं है कि आप यहाँ पे Member हो, आप हो सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पे, तब भी राश्टपती जो है, वो आपको Secretary बना सकता है, important position दे सकता है, ठीक है, अमेरिका का जो राश्टपती वो चार साल के लिए चुना जाता है, दो टम से जाता नहीं, Franklin Delano Roosevelt, FDR जो थे जो World War 2 के समय तक President रहे, राश्टपती रहे, 1930 में जब इनको चुना गया तक Great Depression के बाद, वो खाली 4 टर्म तक रहे थे, ठीक है, खाली नहीं, मतलब 4 टर्म तक रहे थे, ठीक है, उसके बाद amendment हुआ, यहाँ पे संशोधन हुआ American Constitution में, और ये बोला गया कि अब जो राश्टपती नहीं बनाया, क्योंकि अमेरिका का समवेधान परमिटी नहीं करता है, आप खाली 2 बार तक ही राश्टपती हो सकते हैं, अमेरिका की अगर President को राश्टपती को रिमूफ करना है, तो impeachment से ही किया जा सकता है, ठीक है, President की जो cabinet होती, इसको kitchen cabinet बोला जाता है, छ और ये जो kitchen cabinet है, ये अमेरिका का राश्टपती ही appoint करता है, और कभी भी इस kitchen cabinet के members को वो dismiss कर सकता है, ठीक है, ये बहुत important D वाला जो point है, President और जो Secretary है, Congress को responsible नहीं है, यानि कि Congress बिल्ल कुल independent है, यहाँ पे जो Congress मतलब वही, इनका upper house और lower house, तो यहाँ की जो Congress है, वो बिल्ल क Congress nor attended session, कोई जरूरी नहीं है, जैसे अभी मैंने बताया ना कि इंडिया में क्या था, आप ये difference देख के चलिए, इंडिया में ये था, कि आपको लोगसभा, राजसभा का member होना जरूरी है, मिनिस्टर होने के लिए, अमेरिका में ऐसा बिल्कुल जरूरी नहीं है, आप session तक attend मत करिए, कोई भी, Congress बिल्कुल अलगे, वहाँ पे Congress को और राश्पती को बदलब बहुत तगड़ा separation है, power का पूरा का पूरा वहाँ पे अमेरिका में आपको separation देखने को मिलेगा, भारत में executive और legislative साथ-साथ काम करते हैं, judiciary independent है, समझ रहे हैं, तो ये चीज है, और हाँ, क चली हमने presidential form of government के भी features देख लिए, अब parliamentary system के, parliamentary system के merits देख लेते हैं, सबसे पहले तो legislature और executive साथ-सा काम करते हैं, अच्छी बात है, तो दोनों में harmony, अच्छी तरीके से coordination बना रहता है, ठीक है, तो कोई भी bill pass होना है, और कुछ भी करना है, तो आसानी से, यहाँ पे bureaucrats हो हो गए, नेता हो गए, वो सब एक तरीके से harmonious culture है, parliamentary system में, ठीक है, responsible government है, सबसे अच्छी बात है, responsible government है, parliament को responsible है, सारे के सारे minister, तो बहुत अच्छी बात है, यहाँ पे बहस हो सकती है, no confidence motion, सवाल पूछे जा सकते हैं, बहुत अच्छी बात है, अमेरिका में ऐसा नहीं है, अभी बताया ना कि वो responsibility नहीं है, Congress को responsibility नहीं है, तो कैसे सवाल, ठीक है, उसके बात यहाँ पे despotism को भी prevent किया जाता है, यह बहुत important, भारत में dictatorship नहीं हो सकती, भारत में single person नहीं rule कर सकता, ठीक है ना, तो यहाँ पे dictatorial power ना हो जाए, dictatorial tendencies ना हो, यह भी check किया जाता है, ठी उसके बाद alternative government का भी प्रावधान है, सबसे भेतरीन example आप मद्ध प्रदेश में देख लीजे, मद्ध प्रदेश हाला कि जो हुआ, वो सही नहीं हुआ, ठीक है, लेकिन मद्ध प्रदेश में आप देखिए, इधर Congress के सरकार गई, तुरंत BJP ने सरकार बना ली, ठीक है, त अपनी majority, तो तुरंत ही यहां पे न्योता भीजा जाएगा, जिसके पास majority होगी, ऐसा कई बार देखने को मिला है, 1996 से 1998 में दोस्तों जब तीन प्रदान मंत्री आये, तीन प्रदान मंत्री गए, मलब वही उन्हीं तीनों की बात कर रहा हूँ, और फिर यह इधर क्या केते 1989 से लेकर 1991 तक, तक में दो बार देखने को मिला है, अगर सेंटर की बात करें, स्टेट में तो बहुत, स्टेट में तो अंगिनत एक्जामपल है, हर स्टेट में एक चीज़ देखने को मिली है, कि यहां पे एक तो सरकार को majority को तोड़ा जाता है, खरीत फरोक्त होती है, ठी यह तो स्टेट में तो ही है, और यही बहुत बड़े डीमेरिक्स भी है, ठीक है, तो यह चीज़ है, उसके बाद यहां पे जो एक्जेकेटेव होते हैं, ठीक है, मतलब बहुत ही वाइड रप्रेजेटेशन होता है, क्योंकि एक्जेकेटेव है, ग्रूप ऑफ इंडिवि उसकी मतलब सरकार है, जैसे यह जनता पार्टी का आप देखेए, ठीक है, जब 1975 सिलकर 77 में, जब इमर्जनसी लगी, ठीक है, तो 1975 में तो इंडरा गांधी की सरकार्ती, कॉंग्रेस की सरकार्ती, लेकिन जब इमर्जनसी हटी, जनता पार्टी की सरकार है, इंडरा गांधी एक तरीके से indirectly dictatorship भी हो जाती है cabinet की क्योंकि 5 साल तक सरकार चुनी हुई आई है और अभी मैंने आपको बताया कि यहाँ पे homogeneity नहीं रहती है हर कोई party के लिए काम करता है तो एक इंसान की dictatorship भी हो सकती है ठीक है उसके बाद यहाँ पे हम देखते हैं कि जो parliamentary system है इसमें legislature और executive सा बात में काम करते हैं तो यह भी दिक्कत है separation of power नहीं है यह भी बात में problem करता है ठीक है क्योंकि कभी कभी कानून जैसे इंद्रा गांधी के समय ठीक है 42nd amendment act के जो आया ठीक है और उसके बाद फिर इधर जो 25th amendment act आया जो basic structure of the constitution का concept आया तो उसमें क्या था उसमें पार्लियमेंट क्या चा रही थी executive और legislature चा रही थी ताकत उनके पास रहे लेकिन judiciary ने बचा लिया हमको ठीक है तो executive और legislature का भी separation नहीं है इनकी ताकत का तो यह भी एक drawback है ठीक है ना उसके बाद कभी कभी यहां पे कभी कभी के अकसर हमको देखने को मिलता है ऐसे ऐसे ministers जो दसवी फेल है चौथी फेल है कुछ नहीं पता भेंकर criminal record है उनका कोई बलातकार करके आया है कोई murder उसको minister बना दिया जाता है talented लोगों को पीछे रखा जाता है ठीक है जैसे अमेरिका में क्या है अमेरिका का राश्पती किसी को भी कोई scientist है उसको भी अपनी cabinet kitchen cabinet में रख सक सकते हम उसको सरकार में शामिल नहीं कर सकते उसको पहले member बनो ठीक है ना तो यह चीज है ठीक है तो यह external talent को include नहीं करता है तो कुछ demerits है अब यह आप देख लिजे यह parliamentary system है यह presidential system है ठीक है तो इसमें dual executive होते है और president में single executive होता है majority party rule इसमें president का ही rule होता है ठीक है और जो president और legislatures होते हैं वो fixed term के लिसमें appoint किये जाते है collective responsibility parliamentary system में अभी मैंने आपको बता है इसमें non responsibility होती है homogeneity political homogeneity होती है इसमें homogeneity exist नहीं करती है double membership है single membership यह सब मैंने बता तो दिया हूँ क्या बार बर बता हूँ ठीक है उसके बाद merits ठीक है harmony between the अरे यारे सब ठीक है आप देख लिजेगा ठीक है दुबारा मैं क्या repeat करूँ अराम से आप pause करके सको देख लिजे ठीक है उसके हम British और Indian model को distinguish करते हैं ठीक है हमने जो अपना model है ज्यादा तर हमने British से लिया है क्योंकि British नहीं पर रूल किया 1935 Act से हमने ज्यादा तर चीजे ली हुई है ठीक है लेगिन फिर भी भारत बहुत अलग है भारत एक Republican system है British एक monarchical system है मतला British में Queen King रहेगा राजा माराजा का अभ नहीं ले सकते राजा माराजा माराजा धिराज वो सब एकदम कुमर सिंग वो विकार है ठीक है उसके बाद दोस्तों British system जो है वहाँ पे Parliament की sovereignty है ठीक है पार्लियामेंट में सुप्रीम है भारत में Parliament सुप्रीम नहीं है पार्लियामेंट की भी कुछ restriction है क्योंकि हमारा written constitution है स हमने पहले से ही rules लिख लिए है अगर समविधान से कोई बाहर कुछ बाहर हुआ या कोई ऐसा crime हुआ तो क्या होगा हमको संशोधन करना पड़ता है ठीक है लेकिन British का unwritten अब unwritten constitution का ये मतलब नहीं कि उनका कानून लिखा ही नहीं नहीं जैसे जैसे चीजे होती जाती है वै ये एक थोड़ा सा drawback होता है है ना और हमारा थोड़ा संविधान भी काफी लेंदी है ठीक है ब्रिटेन में जो है प्राइम मिनिस्टर जो है उसको member होना चाहिए lower house का यानि कि house of common जो की parliament की होती है यहाँ पे किसी भी house लोग सभा चाहे राज्य सभा का member हो सकता है कोई भी दिकत नहीं है ब्रिटेन में क्या होता है कि जो member of parliament होते हैं उनको minister बनाया जा सकता है भारत में अभी मैंने आपको बताया कि 6 महिने तक आपको यहाँ पे maximum period of 6 महिने तक खाली आपको इधर minister बनाया जा सकता है ठीक है जो parliament का member नहीं है 6 महिने तक आपको अपनी सर्दस्ता लेनी पड़ेगी 6 महिने का जैसे SJ शंकर के साथ हुआ 6 महिने का खाली time रहता है ठीक है ब्रिटेन के पास जो है वो legal responsibility जो legal responsibility of minister होते हो ब्रिटेन के पास इंडिया में ऐसा कोई system नहीं है ठीक है और ब्रिटेन में shadow cabinet होती है shadow cabinet एक parallel government जो opposition party छोटी सी government और advice करती है British cabinet को हमारे में ऐसा कोई concept नहीं थे तो ये दोस्तो लेचर था difference between parliamentary and presidential form of government आई होप आपको समझ में आया होगा खुश रहेगे पड़ते रहे इदे से सिद्दान तक नहीं होता ही signing off